Hello friend, welcome back to my channel. आज बात करने वाला हूँ एक शानदार इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनाने वाली कंपनी के बारे में। ये एक इतनी दिग्गज कंपनी है, जब से मार्केट में लिस्ट हुई है धुआंधार रिटर्न बना के दे रही है। कोरोना ऐसे खतरनाक वायरस का भी इसमें ज़रा सा भी इफेक्ट देखने को नहीं मिला है, तो आप इसे अपनी वॉच लिस्ट पे ज़रूर रखिएगा। मैं बात कर रहा हूँ डिक्सन टेक्नोलॉजी के बारे में। यह एक मोबाइल स्क्रीन बनाने वाली कंपनी है, मोबाइल से रिलेटेड बहुत सारे इक्विपमेंट बनाती है। तो लॉकडाउन खुल चुका है हर जगह, बहुत जगह, तो आप ऑनलाइन बुकिंग मोबाइल की स्टार्ट हो चुकी है, इसलिए इसके शेयर में अच्छी खासी रैली देखी जा रही है। तो आप इसे अपनी वॉच लिस्ट में रखिए और ज़रूर ऐड कीजिए। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ डिक्सन टेक्नोलॉजी लिमिटेड की। आज इसने बहुत शानदार रैली देखने को मिली, तीन दशमलव छः तीन परसेंट एन एस ई पे तेज़ था ये, करीब करीब एक सौ सत्तावन रुपये तेज़ था, चार हज़ार चार सौ निन्यानवे दशमलव पंचानवे रुपये के ऊपर क्लोज हुआ, चार चार हज़ार तीन सौ बयालीस रुपये प्रीवियस क्लोज ओपन हुआ था ये चार हज़ार तीन सौ उनचास पे। आज इसका हाई है चार हज़ार पाँच सौ उनतालीस रुपये का और आज का लो है इसका चार हज़ार तीन सौ आठ रुपये। तो दोस्तों डिक्सन टेक्नोलॉजी ने अपने निवेशकों को अभी तक किस प्रकार का पैसा बना के दिया, आइए देख लेते हैं। तो आज ये लगभग तीन दशमलव छः आठ परसेंट तेज़ था। एक वीक में जो इसने रिटर्न बना के दिया है लगभग चार दशमलव पाँच दो परसेंट का रिटर्न बना के दिया है। वहीं एक महीने में जो इसने रिटर्न बना के दिया सात दशमलव एक पाँच परसेंट का दिया है। दो हज़ार बीस में जो इसने निवेशकों को रिटर्न बना के दिया वो लगभग 18.29 परसेंट का रिटर्न दिया है। वहीं एक साल में इसने जो अपने निवेशकों को रिटर्न दिया है 85.22 परसेंट का दिया है। तीन साल में जो इस, तीन साल की इसमें डिटेल अवेलेबल नहीं है, दस साल की भी डिटेल अवेलेबल नहीं है, क्योंकि डिक्सन टेक्नोलॉजी की लिस्टिंग इतनी पुरानी है नहीं। शानदार कंपनी है, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनाने में ये काम करती है और ख़ासकर मोबाइल की स्क्रीन बनाने में भी ये काम करती है। अभी लॉकडाउन हल्का हल्का हर जगह खुलना शुरू हो गया है, इसीलिए इसमें तेज़ी देखी जा रही है, क्योंकि ऑनलाइन मोबाइल की बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है अच्छे से, तो इसलिए इसमें अच्छी खासी तेज़ी आप देख रहे हैं। वॉल्यूम जो इसमें आज ट्रेड हुए तो छियालीस हज़ार तीन सौ दस शेयर के हुए थे। फेस वैल्यू इसकी दस रुपये की है। आइए इसका बावन वीक हाई और लो देख लेते हैं। तो बावन वीक लो इसने जो बनाया था पंद्रह सौ साठ रुपये का बनाया था। वहीं बावन वीक हाई इसने बनाया था चार हज़ार आठ सौ पंचानवे रुपये का। बहुत ही शानदार कंपनी है, एक मल्टी बैगर शेयर है। आपको अगर मार्केट में बहुत बड़ा पैसा बनाना है तो इसके कुछ शेयर ही आप चाहें अपने पोर्टफोलियो में रखें, पर इसको आप अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर ऐड कीजिए। स्टॉक ने एक साल में 85.22 परसेंट का रिटर्न दिया। इंडस्ट्रीज देख लीजिए, मिसलिनियस बता रहा है। मार्केट कैपिटल पाँच हज़ार संतानवे करोड़ का। ये एक मिड कैप का स्टॉक हो चुका है। पहले ये स्मॉल कैप हुआ करता था, अभी इसमें मिड कैप का ये स्टॉक हो चुका है।
सितंबर और 19 और दिसंबर 19 का आइए रिजल्ट कंपेयर कर लेते हैं। तो सितंबर 19 में जो इसकी सेल्स थी वो 1401 करोड़ थी, वहीं दिसंबर 19 में नौ सौ तिरानवे करोड़ हो गई। सेल्स में जो गिरावट देखी गई थी लगभग उनतीस परसेंट के आसपास देखी गई थी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लेते हैं, तिरसठ करोड़ से इक्यावन करोड़ आ गया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में लगभग 18.28 परसेंट की गिरावट देखी गई थी। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट जो था 43 करोड़ से 26.30 करोड़ हो गया। इसके जो नेट प्रॉफिट में जो कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट में जो गिरावट आई थी करीब 38.89 परसेंट की आई थी। वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 4.5 से 5.19 हो गए। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में जो जंप देखने को मिल रहा है 0.69 परसेंट का एक जंप देखने को मिल रहा है। तो ये शेयर एक प्योर मल्टीबैगर शेयर है और ये आपको बहुत तेज़ी से पैसा बना के देगा। ये एक ऐसा शेयर है जो आपके पैसे को हर साल दुगना करने की क्षमता रखता है, तो आपके पोर्टफोलियो में ये शेयर होना ही चाहिए। आइए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न तो आइए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। तो इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न जो प्रमोटर के पास स्टेक है मार्च 2020 तक वो 36.17 परसेंट की है। एफआईआई के पास जो स्टेक है वो 10.76 परसेंट की स्टेक है। वहीं म्यूचुअल फंड इसमें 22.19 percent, non institution investor 30.12 percent के इसमें अवेलेबल है। अदर डीआईआई के पास 0.76 परसेंट की भी स्टेक है। मेजोरिटी शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है, मेजोरिटी जो शेयर होल्डर हैं वो प्रमोटर हैं, प्लस प्रमोटर होल्डिंग इसमें नन। म्यूचुअल फंड की शानदार होल्डिंग है इसमें लगभग बाईस दशमलव एक नौ परसेंट की, सोलह स्कीमों ने इसमें पैसा लगा रखा है। वहीं एफआईआई की दस दशमलव सात छः परसेंट की स्टेक है, साठ स्कीमों में पैसा लगा रखा है। प्रमोटर विद हाईएस्ट होल्डिंग जो है वो है सुनील वाचनी के पास 34.76 परसेंट की होल्डिंग है। वहीं हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर जो है वो कमल वाचनी जी के पास 8.54 परसेंट का स्टेक है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर के पास 8.22 परसेंट की स्टेक है। शानदार कंपनी अपनी है, आप इसे अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के नज़रिए से ऐड कर सकते हैं। ये आपको बहुत बड़ा पैसा बना के देगी और सबसे तेज़ रिटर्न बनाने वाली ये कंपनियों में से एक है। तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए। जो भी शेयर लीजिएगा उसे एसआईपी मोड पे धीरे धीरे करके अपने पोर्टफोलियो में आप लॉन्ग टर्म के नज़रिए से ऐड कर सकते हैं।